जैसे बिना चेंजेस की लाइफ बोरिंग हो जाती है, वैसे ही घर में भी चेंजेस करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। थोड़े बहुत कलर ऐड करके, डेकोरेशन के आइडियाज़ ट्राई करके और छोटी मोटी चीज़ों को ऐड करके आप अपने घर को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना सकते हो और इससे दिल को भी बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। सो, मैं हूँ Shivani and welcome back to my channel. So आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ Bedroom makeover. काफ़ी दिनों से मैं सोच रही थी कि अपने बेडरूम को एक नया लुक दूँ, तो जो भी बेडरूम को makeover करना चाहते हैं उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा एंड शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको अपने रूम का बिफोर लुक दिखा देती हूँ, उसके बाद हम अपना makeover स्टार्ट करेंगे। तो कुछ इस तरीके का मेरा रूम है और ये makeover बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली होने वाला है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा कॉस्टली चीज़ें मैंने ऐड की हैं, बहुत ही पॉकेट फ्रेंडली आपका ये makeover हो जाएगा। और सारी चीज़ें मैंने मीशो से परचेज़ की हैं, जो भी बाहर से ली हैं वो भी मैं आपको बता दूँगी। सो, यहाँ पर मैं बेड को क्लीन कर रही हूँ। इसमें क्या है ना, थोड़े बहुत कपड़ों के फर लग जाते हैं जो आसानी से निकलते नहीं हैं। तो मैंने ये ब्रश मंगाया है मीशो से, जो कि मुझे वन ट्वेंटी रुपीज़ का पड़ा है और काफ़ी यूज़फुल है, आप भी ट्राई कर सकते हो। सो Rental अपार्टमेंट में स्टोरेज का काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, जो कोई भी बाहर रहता होगा ज़रूर इस प्रॉब्लम से फेस करता होगा। तो काफ़ी सारी चीज़ें हम लोग अलमीरा के ऊपर रख देते हैं जो कि मैसी लगने लगती हैं, तो रेगुलर बेस पर इसकी क्लीनिंग भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सेवन टू फाइव डेज़ के अंदर मैं इसकी क्लीनिंग करती रहती हूँ रेगुलर बेस पे, जिससे कि ये ज़्यादा गंदा नहीं। एंड मुझे अपने ट्रॉली बैग्स वगैरह भी अलमीरा के ऊपर ही रखने पड़ते हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा स्टोरेज का और कहीं ऑप्शन नहीं मिलता है। सो, चलिए अपना makeover स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ मैं शुरुआत कर रही हूँ बेड साइड वाली वॉल से। बेड के साइड में यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जगह खाली है, तो मैं यहाँ पर ये मीशो से परचेज़ किए हुए वुडन लेटर यूज़ कर रही हूँ और इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। मैं पहले भी इसका रिव्यू कर चुकी हूँ, तो अगर आप परचेज़ करना चाहती हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। सो, यहाँ पर मैं कुछ ग्रीनरी इसमें ऐड कर रही हूँ। तो ये मिनी प्लांट्स भी मैंने मीशो से लिए थे और इनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है और ये बहुत ही अच्छे लगते हैं घर में, आप कहीं पर भी रख दो ये बहुत ही अच्छा लुक दे देते हैं। तो इस पर मैंने इन्हें यूज़ किया है। यहाँ कॉर्नर पर मैंने अपना फ्रिज रखा हुआ है क्योंकि किचन में थोड़ा कम स्पेस है एंड डेली बेसिस पर इस पर भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें इकट्ठी हो जाती हैं, तो ये भी क्लीनिंग ज़रूरी है।
तो यहाँ मैं क्लीन कर रही हूँ इसको और यहाँ पर मैं रखूँगी अपना ये मेटल का फ्लावर पॉट जो कि मैंने मीशो से ही लिया है। इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और इसमें जो मैंने ये आर्टिफिशियल प्लांट ऐड किया है, ये भी मैंने अलग से ही परचेज़ किया था। एंड साइड में मैंने हैंग की है ये सेट ऑफ थ्री पेंटिंग्स जो कि मैंने लोकल मार्केट से परचेज़ की थी। मुझे काफ़ी पसंद आई थी तो मैंने वहाँ से इसको लिया था। सो, यहाँ पर कुछ और आइटम्स हैं जो कि मैंने मीशो से ही परचेज़ किए हैं और इन सभी का यूज़ करेंगे हम आज के makeover में। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। सो, यहाँ पर एंट्री कॉर्नर पर भी कुछ स्पेस खाली है, तो यहाँ पर मैं ये मैक्रेम का वुडन सेल्फ यूज़ कर रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगता है एंड मुझे मैक्रेम के प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। एंड इसमें आप कुछ भी आइटम ऐड कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ ये स्टैचू ऑफ बुद्धा जो कि बहुत ज़्यादा क्यूट एंड प्रिटी है, जो मैंने मीशो से ही परचेज़ किया है। फिर इसके साथ मैं कुछ ग्रीनरी ऐड करने के लिए स्मॉल प्लांट्स इसमें ऐड कर रही हूँ मैं, और ये इसका ओवरऑल लुक बहुत ही अच्छा लगने लगता है। सो, इसी कॉर्नर के साइड वॉल पर मैंने कुछ ये फ्रेम लगाए हुए हैं और मैं इनको वन ईयर से यूज़ कर रही हूँ। काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, बस इस पर थोड़ा बहुत डस्ट आता है तो वो आप क्लीन करते रहो रेगुलर बेसिस पे और काफ़ी अच्छी ये चल। सो, यहीं पर मैं कर्टन के साइड में यहाँ पर ये आर्टिफिशियल लीव्स को ऐड कर रही हूँ जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लुक देती हैं एंड उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी रिसीव हुई थी, पैकिंग भी बहुत अच्छा होकर आया था, बिल्कुल ये ओरिजिनल ही लगता है। और जिस भी कॉर्नर पर आप इसको ऐड करोगे तो वहाँ का लुक एकदम इन्हांस हो जाता है। सो नेक्स्ट मैं यहाँ पर ये अलमीरा के ऊपर एक आर्टिफिशियल प्लांट को ऐड कर रही हूँ और अगेन मैं ये कर्टन के साइड में आर्टिफिशियल मनी प्लांट की लीव्स को मैंने लगाया हुआ है। और अलमीरा की साइड में मैंने ये स्टोरेज बॉक्स रखा हुआ है और यहाँ पर मैं ये सॉफ्ट टॉय का यूज़ कर रही हूँ और साथ ही में एक छोटा सा आर्टिफिशियल प्लांट भी यहाँ पर मैंने ऐड किया है। सो रेडी हो गया है ये वाला कॉर्नर और ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। आप मुझे कमेंट में लिखकर बताइएगा आपको ये कैसा लग रहा है।
सो next मैं ये बेड के फ्रंट साइड वाली वॉल पर ये मैक्रेम का वॉल हैंगिंग प्रोडक्ट लगा रही हूँ और ये वाला प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग है और बहुत ही प्यारा भी लगता है और इसको आप कॉम से इस तरीके से कर लो तो इसकी शेप अच्छे से आ जाती है। सो नेक्स्ट रह जाता है ये बेड के ऊपर वाला खाली स्पेस और मैं काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज थी कि मैं यहाँ पर क्या ऐड करूँ। तो मैंने ये लोकल मार्केट से एक पेंटिंग परचेज़ किया है, ये काफ़ी बड़े साइज़ में था। तो ये वाला लिंक तो मैं आपको नहीं दे पाऊँगी, तो आप भी अपने मार्केट को जाकर एक्सप्लोर कीजिए क्योंकि सारी चीज़ें ऑनलाइन नहीं मिल पाती हैं। सो, इसको हैंग करने के लिए मैंने ड्रिल करवाया था क्योंकि विदाउट ड्रिलिंग ये हैंग नहीं हो पाती क्योंकि इसका वेट थोड़ा ज़्यादा है। और इस तरीके से ये पेंटिंग इस स्पेस को अच्छी तरीके से फिल कर देती है। और मुझे तो ऐसा लग रहा था जैसे ये खाली स्पेस पेंटिंग के लिए ही था। तो यहाँ पर कुछ मैं छोटे-छोटे से स्टिकर ऐड कर रही हूँ। यहाँ पर कुछ नेल्स वगैरह पहले से लगी हुई थी तो थोड़ा सा पुटीन वगैरह निकला हुआ था, तो मैंने यहाँ पर ये बर्ड्स के जो स्टिकर हैं वो मैंने ऐड किया है। सो, किसी भी बेडरूम को एक अच्छा लुक देने के लिए एक अच्छी बेडशीट का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। सो, यहाँ पर मैं एक कॉटन की बेडशीट का यूज़ कर रही हूँ और इसका कलर बहुत ही प्यारा है, वाइट एंड ग्रीन का कॉम्बिनेशन है और साइज़ भी इसका काफ़ी अच्छा है। ये भी मैंने मीशो से ही परचेज़ की थी। अगर आप इसको टक इन करना चाहते हो तो टक इन कर सकते हो या फिर इसको आप फ्री भी छोड़ सकते हो। साइज़ इसका काफ़ी अच्छा लगा मुझे एंड क्वालिटी भी बहुत ही अच्छी है। इसके साथ में मुझे टू पिलो कवर भी मिले हुए थे। पिलो कवर का साइज़ भी काफ़ी अच्छा है। अगर आपके बड़े साइज़ के पिलो हैं तो आराम से ये फिट होने वाला है। साथ ही में मैंने यहाँ पर ये वेलवेट के कुशन ऐड किए हैं जो कि मेरे बेड के कलर से मैच करते हैं, तो ये काफ़ी अच्छा कॉम्बिनेशन बन जाता है और बहुत ही अच्छा लुक देता है।
सो, बेड के साइड कॉर्नर में मैंने यहाँ पर ये आर्टिफिशियल प्लांट का यूज़ किया है, जिससे यहाँ का लुक बहुत ही ज़्यादा इन्हांस हो गया है और बहुत ही प्यारा मुझे लग रहा है। मैंने कुछ लाइटनिंग का भी यूज़ किया है, जो कि वीडियो के लास्ट में जब लाइट ऑफ करूँगी तो मैं आपको शो करूँगी। So now I am done with the makeover and ये है बिफोर लुक एंड इसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ आफ्टर लुक। सो फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको मेरा ये मेकओवर मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। मैंने बहुत ही छोटी छोटी चीज़ों का ऐड करके बेडरूम को एक नया लुक दिया है। कुछ भी कॉस्टली मैंने इसमें ज़्यादा ऐड नहीं किया है। बेड के बैक साइड में मैंने ये फ्लिकरिंग लाइट लगाई हुई है। जब लाइट ऑफ करती हूँ रूम की तो ये बहुत ही प्यारी लगती है। तो आप भी अपने बेडरूम को एक नया लुक दे सकते हो। अगर वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास।